हाँ जी बच्चों, आज हम लोग <clears throat> एक नया चैप्टर डिस्कस करने जा रहे हैं और चैप्टर का नाम है कॉन्ट्रैक्ट Costing। ये हमारी बुक का चैप्टर नंबर 8 है और इसकी हेडिंग है job batch and contract Costing। हम लोग ऑलरेडी जॉब और बैच कॉस्टिंग डिस्कस कर चुके हैं और आज की क्लास में अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट Costing। तो सबसे पहले सर कॉन्ट्रैक्ट Costing होती क्या है? और हमारी वीडियो में कुछ प्रॉब्लम आ गई है, देखते हैं क्या हुआ है। तो सभी बच्चे पहले तो लिखेंगे चैप्टर की हेडिंग कॉन्ट्रैक्ट Costing। <clears throat> तो सर ये कॉन्ट्रैक्ट Costing है क्या? तो बेटे हम आपको बता दें कि contract Costing is same as job Costing। तो कॉन्ट्रैक्ट Costing का मतलब है it is same as job Costing but the difference is that contract are big jobs. हमारी जो बुक है, हमारी बुक डिफाइन करती है कि कॉन्ट्रैक्ट Costing क्या है। तो मेरे पास महेश्वरी मित्तल की बुक है और मैं पढ़ रहा हूं आपके साथ में पेज नंबर 384। आपको बुक देखने की जरूरत नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं कि हमारी बुक क्या कह रही है। What is contract Costing। Book कहती है कि कॉन्ट्रैक्ट Costing भी एक तरह से जॉब Costing है। जब हमने जॉब Costing पढ़ी थी तो हमने समझा था कि जॉब Costing का मतलब है कि आपको एक स्पेसिफिक जॉब मिली है करने के लिए और उस जॉब पर आप जो खर्चा करते हैं उस जॉब की हम लोग कॉस्ट को फाइंड करते हैं। ठीक है सर, तो जब हमारे पास जॉब Costing है तो फिर हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट Costing क्यों है? तो आपको मैं ये समझाना चाहता हूं कि जॉब Costing जो होती है वो शॉर्ट पीरियड के लिए यूज होती है। अगर आपको कोई ऐसी जॉब मिल जाए जो बहुत लंबा पीरियड लेगी कंप्लीशन होने में, तब हम उसे बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट Costing। चलिए पहले हम थोड़ा सा बुक की टेक्निकल बात भी लिख लेते हैं, उसके बाद हम आपको एग्जाम्पल देंगे, आपको समझ में आ जाएगा कि बिग जॉब कौन सी होती है। ठीक है, तो हमारी बुक कहती है कि where big jobs are involved requiring considerable length of time, requiring considerable length of time. अब कंसीडरेबल लेंथ ऑफ टाइम से सर आपका क्या मतलब है? तो मैं कहूँगा कि लेंथ ऑफ टाइम से मेरा मतलब है कि इन जॉब को करने में मोर देन वन ईयर, एक साल से ज्यादा का समय लग जाता है। तो requiring considerable length of time to complete and comprising activities to be done outside the factory area, outside the factory area, contract costing is employed. तो हमारी बुक आपको समझाना चाहती है दो बातें। नंबर वन, आपने अपने कस्टमर से एक जॉब अंडरटेक की और ये जॉब लंबी चलने वाली है। तो मैंने कहा लंबी चलने वाली है तो इसका मतलब है मोर देन वन ईयर। तो मैंने जैसे थ्री ईयर का एग्जांपल लिया कि आपने ईयर वन में जॉब ली, ईयर टू में भी वो पूरी नहीं होगी और ईयर थ्री में जाकर अगर वो कंप्लीट हो रही है तो इस जॉब को हम बोलते हैं बिग जॉब। सर ऐसी कौन सी जॉब है जो इतना लंबा समय ले रही है, इससे भी ज्यादा समय ले सकती है? देखिए जैसे कि आपने कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में सुना होगा, रियल एस्टेट के लोग हैं, कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं। मान लीजिए आपके पास एक बहुत बड़ी लैंड पड़ी हुई है और आप चाहते हैं कि लैंड के ऊपर हॉस्पिटल बनाया जाए, तो आपने किसी को कॉन्ट्रैक्ट दिया कि आप मेरी लैंड के ऊपर हॉस्पिटल बनाइए, आप हमारी लैंड के ऊपर स्कूल बनाइए। गवर्नमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट दिया कि सड़कों पर रश बहुत ज्यादा हो गया, फ्लाईओवर बनाइए। अखिलेश यादव ने कॉन्ट्रैक्ट दिया जी हमारे यहाँ यूपी के अंदर दिल्ली मेट्रो का नेट, अ, मेट्रो का नेटवर्क बिछाइए। आपको कॉन्ट्रैक्ट मिला है कि आपने डैम बनाना है, हाईवे बनाना है। अच्छा सर मुझे तो टाइटैनिक जैसा जहाज बनवाना है। तो ये सब क्या है? These are called big jobs.
तो बिग कॉन्ट्रैक्ट्स के एग्जाम्पल क्या हुए? कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट हो गया, रोड बना रहे हैं, हाईवेज तैयार कर रहे हैं, फ्लाईओवर्स बना रहे हैं, big ship like Titanic, ocean ship बना रहे हैं। तो बहुत सारे ऐसे जॉब हैं। तो जॉब के अंदर हमने दो बातें सीखी। पहला तो इसमें कंसिडरेबल लेंथ ऑफ टाइम है, और दूसरा कि mostly these activities are to be done outside the factory area, यानी कि कस्टमर की जगह पर जाकर के हम ये काम करते हैं। ठीक है सर, तो कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग के बारे में हम आपको कुछ और बातें भी पहले ही क्लियर कर देना चाहते हैं, उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग के अंदर जाएँगे। ये कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग का हमारा जो चैप्टर है ये फाइनेंशियल अकाउंटिंग में भी आता है और ये कॉस्ट अकाउंटिंग में भी आता है। वहाँ पर इसका नाम हो जाता है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट्स और यहाँ पर इसका नाम हो जाता है कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग। तो पहले तो आपको ये बता दें, बीकॉम के बच्चों ने तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट्स पढ़ा ही नहीं है तो उन्हें कोई कंफ्यूजन है भी नहीं। लेकिन अगर कभी चर्चा हो जाए, पड़ोस वाला बच्चा सीए कर रहा हो और वो आपसे कुछ मजाक मजाक में कह दे कि तुम्हें पता है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट्स को बोलते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 7, तो अकाउंट्स के जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 7 है वो हमारे फाइनेंशियल अकाउंटिंग के स्टैंडर्ड्स हैं और वो हमारी कॉस्ट अकाउंटिंग से डिफरेंट हैं। और कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर ना तो हम ए एस सेवन की बात करेंगे और ना ही आप गलती से ए एस सेवन लिखना, और ना ही कभी ये समझ लेना कि आगे चल के अकाउंटिंग में कभी आपने कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट्स पढ़ा तो आपको लग गया कि ये तो हमने कॉस्टिंग में पढ़ लिया था। तो बेटे कॉस्टिंग वालों के रूल्स डिफरेंट हैं और अकाउंट्स वालों के रूल डिफरेंट हैं। तो ये चैप्टर दोनों जगह है, तो आपने दोनों को मिक्स नहीं करना है, ना आज ना फ्यूचर में। मैं जो आपको पढ़ाने जा रहा हूँ उसे हम कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग बोलते हैं, जो कि कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर है, और this is totally different from accounting standard number 7। ठीक है सर, हम ये बात समझ गए, this is different from A S seven. ठीक है, नाउ अब आप समझिए कि कॉन्ट्रैक्ट में दो लोग इन्वॉल्व होते हैं।
Two persons are involved in a contract. क्या आप मुझे बताना चाहेंगे कि कौन-कौन से दो लोग इन्वॉल्व होते हैं? पहला पर्सन तो वो होता है जो कॉन्ट्रैक्ट दे रहा है। पहला पर्सन जो कॉन्ट्रैक्ट दे रहा है उसे हम बुलाते हैं कॉन्ट्रैक्टी। मान लीजिए हमारे पास लैंड पड़ी हुई है और मैं वहाँ पर हॉस्पिटल बनवाना चाहता हूँ, तो मैंने डीएलएफ से कहा, मैंने कहा देखिए मेरे पास लैंड है, आप वहाँ पर एक अच्छा सा हॉस्पिटल बना दीजिए। तो मैं कॉन्ट्रैक्ट दे रहा हूँ, तो मैं क्या कहलाऊँगा? I will be called contractee. तो कॉन्ट्रैक्टी कौन होता है? Contractee is the person who gives और who assigns the contract. Simple language में समझ लिया, कॉन्ट्रैक्ट देने वाला, जो काम करवाना चाहता है वो है कॉन्ट्रैक्टी, और जो काम करेगा उसे बोलते हैं कॉन्ट्रैक्टर। तो कॉन्ट्रैक्टर कौन है? Contractor is the person who executes the contract. ठीक है सर। अब ये जो हम कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग करने वाले हैं, ये हम कॉन्ट्रैक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से करने वाले हैं। तो ये बात मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूँ कि contract costing is done from the point of view of contractor. तो ध्यान रखना है, हम कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग कॉन्ट्रैक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ने वाले हैं। चलिए जी, ये तो हमने जान लिया कि कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग जो है वो कॉन्ट्रैक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से होगी। अब हमने ये जानना है कि कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग की कैसे जाती है। तो सभी बच्चे मेरे साथ लिखेंगे कि पहले तो मैं आपको बता दूँ कि आपने अभी तक जो भी कॉस्ट निकालनी सीखी है, तो आप कैसे कॉस्ट कैलकुलेट करते थे, तो आप कॉस्ट शीट बनाते थे। यानी कॉस्ट पता लगाने के लिए हम कोई डेबिट क्रेडिट का अकाउंट नहीं बनाते थे, हम कॉस्ट शीट बनाते थे। लेकिन in the contract costing a separate Contract account is prepared for each contract. आगे चल के जब आप क्वेश्चन करेंगे तो आपको परेशानी ना हो, इसलिए मैं पहले ही आपको बता देता हूं। ज्यादातर क्वेश्चन के अंदर बच्चे की आदत पड़ जाती है कि सर क्वेश्चन दिया होता है कि ये कॉन्ट्रैक्टर है और वो एक कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। आगे चल के बुक लिखती है कि एक्स एक कॉन्ट्रैक्टर है और उसके तीन कॉन्ट्रैक्ट चल रहे हैं। बच्चा घबरा जाता है, सर तीन कॉन्ट्रैक्ट आ गए। अरे भाई, हमारी कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग कहती है कि भाई जो कॉन्ट्रैक्टर होगा उसके तो कई सारे प्रोजेक्ट चल रहे होंगे, तो वो अपने हर एक प्रोजेक्ट के लिए एक अलग कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाएगा। जैसे मैंने एग्जांपल लिया, मान लीजिए मैं किसी के लिए हॉस्पिटल बना रहा हूं, दूसरा एक पर्सन मेरे पास आया कि मेरे लिए आप स्कूल बना दीजिए, तो मैं उसका एक स्कूल बना रहा हूं, तो वो कॉन्ट्रैक्ट अलग है हॉस्पिटल का और स्कूल का कॉन्ट्रैक्ट अलग है, तो मेरे पास दो कॉन्ट्रैक्ट चल रहे हैं, तो दोनों के लिए अलग-अलग कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनेगा। तो हर एक सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट के लिए एक सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनेगा। ठीक है सर। तो in contract costing a separate contract account is prepared for each contract. ठीक है। Next point, contract account is a nominal account. Sir यहां पर तो सारी अकाउंट्स की बातें हो रही हैं, कॉस्टिंग की बात हो ही नहीं रही। मैं क्या कर सकता हूं, जो है वही आपको बता रहा हूं कि contract account is a nominal account. और बताओ नॉमिनल अकाउंट आपको याद है? हाँ सर, नॉमिनल अकाउंट एक ऐसा अकाउंट होता है जिसमें डेबिट साइड पर लिखे जाती हैं एक्सपेंसेस और क्रेडिट साइड पर लिखा जाता है रेवेन्यू। अब हो सकता है कि आपके नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट चल रहे हो, तो ये मेरा कॉन्ट्रैक्ट नंबर वन है और ये मेरा कॉन्ट्रैक्ट नंबर टू है, और हो सकता है ऐसे मेरे एन नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट चल रहे हो। तो हमारा जो एक कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट होता है वो स्पेसिफिकली एक कॉन्ट्रैक्ट के बारे में प्रॉफिट और लॉस के बारे में बात करता है, और जो दूसरा कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट होगा वो दूसरे अकाउंट के बारे में बात करेगा। तो contract account is a nominal account in which all specific costs are debited and revenue earned shall be credited to it. ठीक है सर, ये बात भी हमने सीख ली। नंबर थ्री, नंबर थ्री, हमने ये अलग-अलग कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट क्यों बनाए? Because contract accounts, contract account helps in determination of, क्या कहा था मैंने, क्या मदद करेगा? डिटर्मिनेशन ऑफ प्रॉफिट अर्न्ड और loss incurred on each contract. मुझे यह पता चलना चाहिए कि मैं हर एक कॉन्ट्रैक्ट में अलग-अलग क्या कमाता हूँ। ठीक है sir. The profit oblique loss of each contract should be transferred to P and L account. पहले तो आप एक कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाओगे, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में कॉन्ट्रैक्ट का प्रॉफिट और लॉस निकालोगे। जब आपका कॉन्ट्रैक्ट का प्रॉफिट या लॉस निकल जाएगा तो फिर आप उसे पी एंड एल अकाउंट में ट्रांसफर करोगे। अब पहले इस वाली बात को भी मैं आपको समझा दूँ। देखिए, ये मेरा कॉन्ट्रैक्ट नंबर मान लीजिए 1 है, ये मेरा कॉन्ट्रैक्ट नंबर 2 है, ये मेरा कॉन्ट्रैक्ट नंबर 3 है। तो एन नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स मेरे चल रहे हैं। एक एक कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट किसी एक कॉन्ट्रैक्ट का प्रॉफिट या लॉस बताएगा, लेकिन हमारी कंपनी का एक पी एंड एल अकाउंट चल रहा होगा। कई लोग इसे कंबाइंड पी एंड एल बुलाते हैं, कई लोग इसे जनरल पी एंड एल बुला, बुलाते हैं, जो भी बुलाते हैं। मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट 1 में मेरा प्रॉफिट आया, कॉन्ट्रैक्ट 2 में थोड़ी देर के लिए मान लिया लॉस आया, और कॉन्ट्रैक्ट 3 में मान लीजिए फिर से प्रॉफिट आया। तो ये प्रॉफिट मेरे पी एंड एल में ट्रांसफर होगा, ये लॉस मेरे पी एंड एल में डेबिट होगा, और ये प्रॉफिट भी मेरे पी एंड एल में क्रेडिट हो जाएगा। और उसके बाद जो भी फाइनल प्रॉफिट या लॉस निकल के आएगा वो हम अपने शेयर होल्डर्स के सामने रख देंगे और उनको कह देंगे कि आपको डिविडेंड चाहिए तो डिविडेंड ले लीजिए। ठीक है sir. Now contract costs are debited to contract account and common costs are debited to P and L account.
अब कभी-कभी आपको अपने आप पता चल जाएगा कि क्वेश्चन के अंदर अगर कोई ऐसा खर्चा दिया हुआ है जो कि कॉन्ट्रैक्ट का नहीं है तो सर उसका क्या करना है। अगर जो खर्चा ऑर्गेनाइजेशन ने किया है और वो किसी स्पेसिफिक कॉन्ट्रैक्ट का नहीं है तो वो कहां जाएगा सर? तो वो फिर हमारा पी एंड एल अकाउंट में जाएगा। जो खर्चा कॉन्ट्रैक्ट का है वो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में जाएगा और जो खर्चा कॉन्ट्रैक्ट का नहीं है ऑर्गेनाइजेशन का है तो वो पी एंड एल में जाएगा। अब ये बात आपको अभी समझ नहीं आएगी तो क्वेश्चन करते हुए समझ में आ जाएगी, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। ऐसा कोई रूल नहीं है कि सारी बातें हमें अभी एकदम समझ में आनी चाहिए। ठीक है सर। अब देखिए सर, एक कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हमारे कौन-कौन से खर्चे होते हैं। तो बेटे कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हमारा जो सबसे पहला मेन खर्चा होता है वो खर्चा होता है मटेरियल का। ये मेरे कॉन्ट्रैक्ट की कॉस्ट की बात हो रही है कि मेरे कॉन्ट्रैक्ट में मेन खर्चा किसका होता है, मटेरियल का। फिर हमारे इसमें खर्चा होता है लेबर का। फिर हमारे पास खर्चा हो सकता है किसी मशीनरी का। पहले के जमाने में क्या होता था, मजदूर को बुलाते थे, जाओ जी काम करो। आजकल मजदूर को कम बुलाते हैं और मशीनरी का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। क्रेन का यूज होता है, आप देखते हैं। मटेरियल खर्च होता है, लेबर खर्च होती है, मशीनरी खर्च होती है और हमारे ओवरहेड्स खर्च होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम कॉस्ट के बारे में आपसे बात करेंगे। ठीक है सर, आइए जी कॉस्ट के बारे में बात करते हैं। लीजिए, ये मेरा कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट है और मैं आपको थोड़ा सा फॉर्मेट बता रहा हूं सो that question करते हुए आपको दिक्कत ना हो। तो मैंने आपसे कहा कि किसी एक कॉन्ट्रैक्ट में सबसे पहले क्या लगेगा, मटेरियल। तो ये मेरा नॉमिनल अकाउंट है और नॉमिनल अकाउंट कहता है कि जो भी मटेरियल आपने खर्च किया वो आप डेबिट कर दीजिए। तो मैंने यहां पर मटेरियल खर्च किया तो यहां लिखूंगा टू मटेरियल। अब सर ये मटेरियल मुझे क्वेश्चन में कई बार दिखाई देगा और बच्चा कहेगा सर मटेरियल एक बार दिखना चाहिए, ये अलग-अलग बार-बार क्यों आता है? हां, हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग में मटेरियल बार-बार आएगा, उसकी कुछ वजह है। क्या वजह है? नंबर वन, सबसे पहला कॉन्ट्रैक्टर कह रहा है कि देखिए मेरे पास एक स्टोर रूम है, एक मेरे पास सेंट्रल स्टोर रूम है, मैं जहां भी कॉन्ट्रैक्ट बनाता हूं अपना मटेरियल स्टोर रूम से भेजता हूं। तो कई बार क्वेश्चन में लिखा हुआ मिलेगा मटेरियल फ्रॉम स्टोर रूम।
कई बार कॉन्ट्रैक्टर बोलेगा अच्छा मटेरियल खत्म हो गया, सप्लायर को फोन कर देगा कि ये वाला सामान सीधा सीधा कॉन्ट्रैक्ट की साइट के ऊपर भेज दो, तो स्टोर रूम से भी मटेरियल जाएगा और सप्लायर की साइट से भी मटेरियल आएगा, तो ये डायरेक्ट सप्लायर से मटेरियल आ गया। कभी-कभी कॉन्ट्रैक्टर ऐसा भी करेगा कि साइट नंबर 1 पर मटेरियल बेकार में पड़ा हुआ है, एक्स्ट्रा मटेरियल चला गया था, वो वहाँ से ट्रांसफर कर देगा, तो ये हो गया material transfer from other sites. लेकिन वो कितनी भी बात इधर या उधर करे, मैं इतना कह सकता हूँ कि आपको पढ़ के समझ में आ जाएगा कि ये मटेरियल खर्च हुआ या ये मटेरियल खर्च नहीं हुआ। अगर वो कहता है मटेरियल इशूड फ्रॉम स्टोर्स, तो इसका मतलब यहाँ लिख दूँगा। अगर वो कहता है मटेरियल परचेज फ्रॉम सप्लायर, तो यहाँ लिख दूँगा। अगर वो कहता है material transferred from site 1 to site 2, तो ये मेरी साइट 2 के लिए कॉस्ट बन जाएगा। अगर क्वेश्चन कहता है कि मुझे मटेरियल खरीदना नहीं पड़ा, मुझे मटेरियल कॉन्ट्रैक्टी ने दे दिया, तो फिर ये मेरी कॉस्ट नहीं है, मैं इग्नोर कर दूँगा। बताइए क्या ये बात आपको समझ में आई? हाँ सर। हमें क्या-क्या समझ में आया? हमें समझ में आया कि मटेरियल स्टोर रूम से दिया जा सकता है, मटेरियल सप्लायर से सीधा खरीदा जा सकता है, मटेरियल किसी और जॉब से या किसी और कॉन्ट्रैक्ट से भी आ सकता है, जहाँ से भी आएगा डेबिट कर दूँगा। लेकिन हमने एक बात को ध्यान रखना है कि अगर मटेरियल मुझे कॉन्ट्रैक्टी ने दिया है तो फिर ये मेरे कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में डेबिट नहीं होगा। बताइए क्या आपको मेरी पहली बात समझ में आ गई? यस सर। तो हम ऐसा करते हैं, ऊपर नोट लिख लेते हैं, if contractee has supplied the material himself, then, then it should not be shown in the contract account. और मैं समझता हूँ कि हमारे बच्चों को ये वाली बात समझ में आ गई है। जो मेरा खर्चा ही नहीं है वो इस कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में कैसे आ सकता है, तो वो आपको यहाँ पर नहीं लिखना है। ठीक है सर। अब ये जो भी मटेरियल आया इसमें से हो सकता है कि मेरे पास कुछ मटेरियल ईयर एंड पर बच गया हो। बोलिए। यस सर, ऐसा हो सकता है कि हमारे पास कुछ मटेरियल बच गया हो। तो जो मटेरियल हमारे पास बच गया है मुझे उसे क्रेडिट साइड पर लिखना चाहिए।
बाय मटेरियल एट साइट, जिसे हम बोलते हैं बैलेंस कैरिड डाउन। मान लीजिए हमने 10 लाख रुपए का मटेरियल साइट पर भेजा था, लेकिन जब मेरा ईयर कंप्लीट हुआ तो 2 लाख रुपए का मटेरियल बचा हुआ है, तो इसका मतलब मेरा खर्च अभी 8 लाख रुपए हुआ। तो 10 लाख डेबिट करोगे और 2 लाख रुपए का क्रेडिट कर दोगे। बच्चा कह रहा है कि ठीक है सर, अकाउंट्स में ये बात बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि हम जब परचेज डेबिट करते हैं उसमें से जो हमारे पास बैलेंस स्टॉक बच जाता है वो हम यहां पर क्रेडिट कर देते हैं, तो हमें पता चलता है कि हमारी रियल कितनी कॉस्ट इन्वॉल्व हुई थी। तो मटेरियल बच जाए तो यहां लिख देना। सर ऐसा भी तो हो सकता है कि मैंने मटेरियल सप्लायर को रिटर्न कर दिया, तो यहां लिख देना मटेरियल रिटर्न्ड, सप्लायर को रिटर्न किया तो भी लिखना, और अगर स्टोर रूम में वापस भेजा तो भी लिखना, और अगर आपने मटेरियल ट्रांसफर कर दिया किसी और साइट के ऊपर, जैसे मैंने एग्जांपल लिया था कि मैंने साइट 2 से साइट 1 पे मटेरियल ट्रांसफर किया है, तो 1 के लिए ये कॉस्ट है डेबिट होगा और 2 के लिए ये क्रेडिट हो जाएगा। तो by material transfer to other sites. ठीक है, अब ऐसा भी हो सकता है कि जो मटेरियल मैंने यहां पर डेबिट किया है मेरी किसी गलती की वजह से उसका नुकसान हो जाए। हमारी कॉस्टिंग का एक रूल है कि हम कोई भी एबनॉर्मल नेचर का लॉस अपने कस्टमर से रिकवर नहीं करते, तो एबनॉर्मल लॉस ऑफ मटेरियल यहां क्रेडिट कर देना, by abnormal loss of material. Sir ये क्या है? हो सकता है चोरी हो गई, कुछ और हो गया, जो भी एबनॉर्मल लॉस होगा आप उसे भी क्रेडिट कर दोगे। चलिए अब इसके बारे में और चर्चा हम क्वेश्चन के साथ करेंगे, जब हमारे पास फिगर अवेलेबल होंगी तो आपको और बढ़िया समझ में आएगा। ठीक है सर, हमने मटेरियल की कॉस्ट को समझ लिया है। मटेरियल के बाद आती है लेबर की कॉस्ट। तो लेबर की कॉस्ट को आप क्या करेंगे, यहां पर आप डेबिट कर देंगे टू कॉस्ट ऑफ लेबर।
अगर क्वेश्चन में लिखा हो लेबर पेड तो आपको पता है कि हमें टोटल खर्चा दिखाना है, तो हम यहाँ पर अगर आउटस्टैंडिंग होगी तो वो जोड़ देंगे, टोटल करके यहाँ पर दिखाएँगे। और ऐसा होता नहीं है कि आपने एडवांस में दे रखी हो, लेकिन अगर आपको कभी एडवांस वाला क्वेश्चन आ जाए तो आपको पता है कि एडवांस लेबर को हम हटा देते हैं, माइनस करके दिखाएँगे। ठीक है। तीसरा मेरे पास अब खर्चा आ गया मशीनरी का। अब मशीनरी के लिए क्योंकि ये मेरा एक कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, machinery is a capital expenditure, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर कॉस्ट ऑफ मशीनरी डेबिट कर देंगे। अब बच्चे को यहाँ पर ना ऐतराज होगा कि सर आपने कॉस्ट ऑफ मशीनरी क्यों डेबिट कर दिया, हम लोग कॉस्ट ऑफ मशीनरी थोड़ी ना डेबिट करते हैं। तो हम अगर यहाँ पर कॉस्ट ऑफ मशीनरी डेबिट करेंगे तो कॉन्ट्रैक्ट के एंड डेट के ऊपर हम यहाँ पर डब्ल्यूडीवी ऑफ मशीनरी ये हम क्रेडिट कर देंगे। अगर बच्चा इस बात को समझ सकता है तो वो समझ सकता है कि अगर मैंने कॉस्ट को डेबिट किया और उसकी डब्ल्यूडीवी को क्रेडिट किया तो इन दोनों का नेट इफेक्ट हो जाता है डेप्रीसिएशन। तो या तो आप इस तरीके से दिखा दीजिए या फिर आप डेप्रीसिएशन ऑफ मशीनरी डेबिट कर दीजिए, डेप्रीसिएशन ऑफ मशीनरी। अब बच्चा कह रहा है कि जब हम सीधा-सीधा डेप्रीसिएशन डेबिट करते हैं तो फिर आपने ये इनडायरेक्ट तरीके से डेप्रीसिएशन को डेबिट क्यों किया? मैंने कहा रुको, पहले दो बातें समझो। या तो आपको ऐसे दिखाना है, कॉस्ट को डेबिट करना है और डब्ल्यूडीवी को क्रेडिट करना है, या फिर आपने ऐसे दिखाना है। ऐसा मत करना कि दोनों ही दिखा देना। दूसरी बात बेटे, मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है, जैसा कस्टमरी है वैसा मैं आपको बता रहा हूँ। अगर मैं आपको यह नहीं बताऊँगा कि कॉस्ट डेबिट करके डब्ल्यूडीवी क्रेडिट करते हैं तो जब आप क्वेश्चन में देखेंगे तो आपको बुरा लगेगा, आप कहेंगे सर ये क्या अजीब बात आ गई, इसमें कुछ अजीब बात नहीं है। जिस तरीके के क्वेश्चन हमें फैक्ट्स देता है उसी तरीके से हमें दिखाना पड़ता है। कई बार इवन क्वेश्चन कहेगा कि हमने मशीनरी यहाँ पर डेबिट की और बाद में कहेगा कि वो मशीन हमने सेल कर दी। तो अगर मैं मशीन को सेल करूँगा तो मशीन का सेल प्राइस मैं क्रेडिट करूँगा और उसका जो लॉस होगा, लॉस ऑन सेल, ये भी क्रेडिट करूँगा। देखिए मशीन डेबिट हुई और वो साल के एंड में बच गई है तो फिर मैं यहाँ पर डब्ल्यूडीवी क्रेडिट कर दूँगा। कई बार बुक कहेगी कि हमने उसको बेच दिया, तो यानी कॉस्ट डेबिट करूँगा, फिर जितने की सेल की होगी उसको मैं क्रेडिट कर दूँगा और जो उसका प्रॉफिट या लॉस निकल के आएगा वो यहाँ पर क्रेडिट कर दूँगा। ये भी बातें आपको क्वेश्चन के साथ-साथ समझ में आएँगी। सीधी सी बात है, मशीन से जुड़ा हुआ खर्चा मैंने डेबिट किया है और अगर मशीन से जुड़ा हुआ कोई भी एबनॉर्मल लॉस हुआ होगा तो वो मुझे बाहर करना है। मैंने मटेरियल में भी यही बात कही थी कि एबनॉर्मल लॉस को मैं बाहर कर दूँगा क्योंकि हमारी कॉस्टिंग एबनॉर्मल लॉस को कंसीडर नहीं करती। ठीक है, और फिर आपसे कहूँगा कि आपने अभी केवल मेरी बातों को सुनना है, अभी सुनेंगे तो बाद में जब फैक्ट्स आएँगे तो ये माइंड अपने आप को रिलेट करेगा कि मैंने आपको क्या बातें कही थी। जितनी समझ में आती है उतना बोनस, जो नहीं समझ में आएँगी वो क्वेश्चन के साथ समझ में आ जाएँगी। ठीक है सर, अगर सर कोई ओवरहेड्स हैं तो ओवरहेड्स को भी डेबिट कर दो। ठीक है सर, अब ये सारा का सारा हमने यहाँ पर डेबिट कर दिया। सर मेरी कॉस्ट तो सारी की सारी डेबिट हो गई, अब रेवेन्यू की बात भी तो होनी चाहिए। <clears throat> तो रेवेन्यू की बात कैसे होगी, तो मैं पहले लिख देता हूँ फिर मैं आपको समझाऊँगा। रेवेन्यू के रिगार्डिंग आपको यहाँ पर लिखना है बाय वर्क इन प्रोग्रेस। अभी समझाऊँगा, अभी आपने लिखना है बाय वर्क इन प्रोग्रेस। और वर्क इन प्रोग्रेस के दो पार्ट होते हैं, वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड और दूसरा होता है कॉस्ट ऑफ वर्क अनसर्टिफाइड। तो मैंने आपको अभी समझाना है, चिंता नहीं करेंगे। मैंने आपको बताना है सर डब्ल्यूआईपी क्या है, मैंने आपको बताना है वर्क सर्टिफाइड क्या है, मैंने आपको बताना है what is the value of work certified, what is work uncertified and what is the cost of work uncertified. ये चार पाँच बातें हमारे कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग का एक मेन पार्ट है। ठीक है, खैर अभी मान लीजिए कि ये मेरा रेवेन्यू है और फिर इस रेवेन्यू के बाद मैं अपने कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट की क्रेडिट साइड का टोटल लगाऊँगा और टोटल लगाने के बाद यहाँ पर जो डिफरेंस आएगा उसे मैं नाम दूँगा notional profit to नोशनल प्रॉफिट बैलेंसिंग फिगर। अभी इसको भी डिस्कस करेंगे ये क्या है, पहले एक बार पूरा लिख लेते हैं। ये जो प्रॉफिट है नोशनल प्रॉफिट क्या होता है इसकी बात भी करेंगे, लेकिन ये नोशनल प्रॉफिट फिर आपको नीचे लेके आना है बाय नोशनल प्रॉफिट, ये प्रॉफिट आपका नीचे आएगा। फिर इस नोशनल प्रॉफिट में से आप कुछ profit P and L account में ट्रांसफर कर दोगे और कुछ प्रॉफिट को आप WIP reserve for contingency इस रिजर्व में ट्रांसफर कर दोगे। और ये भी डिस्कस करेंगे कि ये क्या है। जो पी एंड एल में ट्रांसफर होता है ना, वो मेरा बैलेंसिंग फिगर है। या चलिए इन सब चीजों के बारे में हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। पहले हम अब ये सारी बातें समझ लें कि ये सारी बातें हमने क्या लिखी हैं, ठीक है सर। आइए अब सभी बच्चे लिखना बंद करेंगे और मेरे साथ समझना शुरू करेंगे कि मैं आपको क्या बताना चाहता हूं। देखिए ये हमारा एक अकाउंटिंग ईयर एंड हुआ, लेकिन मेरा कॉन्ट्रैक्ट यहां पर एंड नहीं हो रहा, कॉन्ट्रैक्ट अभी आगे भी जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट आगे भी जाएगा। तो इसीलिए हमने, क्योंकि ये यहां पर कंप्लीट नहीं हुआ है, इसीलिए हमने इसका नाम रखा वर्क इन प्रोग्रेस। इसका मतलब कंस्ट्रक्शन या contract is work in progress, यानी कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर काम चल रहा है और ये मेरे लिए रेवेन्यू का काम कर रहा है। खैर बच्चे को इस झंझट में पड़ने की जरूरत नहीं है कि ये रेवेन्यू है कि नहीं है। हमने एक बात समझ ली है कि जब मैं कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाऊंगा और मेरा कॉन्ट्रैक्ट क्योंकि अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, इसीलिए मैं क्रेडिट साइड पे लिखूंगा WIP। हो सकता है कि सर अगले साल में मेरा ये कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो जाए। अगर मेरा कॉन्ट्रैक्ट कभी कंप्लीट हो जाएगा तो फिर WIP नहीं आएगा, फिर कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट आएगा।
यानी कि अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट अभी चल रहा है तो WIP आएगा, और अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट पूरा हो चुका है तो फिर WIP नहीं आएगा, कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट आएगा। लेकिन हमारे मोस्टली क्वेश्चन में ऐसा ही होगा कि कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है इसलिए हम लिखेंगे WIP। ठीक है, तो हमने ये सीखना है कि sir the value of work in progress is divided into two parts. हमने अपने WIP को दो पार्ट में डिवाइड किया है। सबसे पहला तो है मेरी वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड और दूसरा है कॉस्ट ऑफ वर्क अनसर्टिफाइड। ये दो बातें, वर्क सर्टिफाइड क्या है, वर्क अनसर्टिफाइड क्या है, वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड क्या है, कॉस्ट ऑफ वर्क अनसर्टिफाइड क्या है, ये सारी बातें अब मैं आपको बताने जा रहा हूं। अब मैं <clears throat> चलिए ऐसा करते हैं, पहले कुछ बातें समझ लेते हैं, फिर हम आगे इन बातों को लिखेंगे। ये नोट कर लो, ये रेड पेन से जो लिखा है ये हमने आपको <coughs> नोट डाउन करवाया है, आप इसको नोट कर लीजिए, नहीं किया तो वीडियो रोक के नोट कर लेना। सोचिए, मान लीजिए कि मैं कॉन्ट्रैक्टर हूं और आप कॉन्ट्रैक्टी हैं, ठीक है, और हम, मैंने आपसे कॉन्ट्रैक्ट लिया, बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है, काम करने में हो सकता है 4 साल लगे, 5 साल लगे, 3 साल लगे, जो भी पीरियड आप मान लो। तो मैंने आपसे एक कॉन्ट्रैक्ट लिया, मैंने कहा जी आपकी लैंड है, उस लैंड के ऊपर हॉस्पिटल बनाना है, मैं बनाऊंगा। आपने कहा कितने पैसे लगेंगे? मैंने कहा देखो जी 15 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है, लाओ 15 करोड़ रुपए दे दो। अब आप कहोगे कि जी मैं आपको सारे पैसे क्यों दे दूं, अभी तो आपने काम किया ही नहीं है। मैं कहूंगा अच्छा आप मुझे कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हो तो कॉन्ट्रैक्ट के लिए मुझे कुछ पैसे दे दो। तो आप कहोगे चलो 2 करोड़ रुपए हमने आपको दे दिए, जाइए काम शुरू कर दीजिए। लेकिन आगे क्या होगा? क्या 2 करोड़ रुपए लेकर के मैं आपकी 15 करोड़ की बिल्डिंग बनाता रहूंगा? एक समय आएगा कि मैं आपसे कहूंगा भाई साहब और पैसे देने पड़ेंगे। आप कहोगे कि यार हम आपको किस बेस पर पैसे दें, आप पैसा मांगोगे हम किस बेस पर दें? मैं कहूंगा जी मैंने काम किया है, इस बेस पर आपको मुझे पैसे देने पड़ेंगे।
इसका मतलब यह है कि थोड़ी सी ना प्रॉब्लम रहती है कॉन्ट्रैक्टर और कॉन्ट्रैक्टी के बीच में कि कितना पैसा दिया। कॉन्ट्रैक्टी कहता है पहले काम करो, कॉन्ट्रैक्टर कहता है जी मैं 5 करोड़ का काम कर चुका हूँ, आपने सिर्फ 2 करोड़ दिए हैं, बाकी पैसे दो। कॉन्ट्रैक्टी कहता है जी मुझे तो दिख नहीं रहा, आपने कहाँ 5 करोड़ खर्च कर दिया, अभी तो मैं जाता हूँ साइट पर, मुझे सिर्फ कुछ गड्ढे नजर आते हैं, कुछ छोटी सी दीवारें नजर आती हैं, और आप कहते हो हमने 5 करोड़ का काम कर दिया। कॉन्ट्रैक्टर कह रहा है कि देखिए भाई साहब, आप ना लेमैन आदमी हैं, आपको पता नहीं है कंस्ट्रक्शन का काम कैसे होता है। कंस्ट्रक्शन का काम करने का एक अपना तरीका होता है और गड्ढा खोदने में ज्यादा पैसा खर्च होता है। आप कहोगे बताओ तुम्हारी बातें ऐसी मान लूँ, मैं कहूँगा देखो भाई साहब, आपको समझ में नहीं आएगा कि कंस्ट्रक्शन का काम कैसे होता है। आप एक काम कीजिए, आप मार्केट में जाइए और आप मार्केट में एक आर्किटेक्ट हायर कीजिए, इंजीनियर, आर्किटेक्ट, जो भी आप समझ सकते हैं आप उसको हायर कीजिए। हम दोनों के बीच में वो आर्किटेक्ट तीसरा आदमी आएगा। कॉन्ट्रैक्टी ने कहा बताओ उसका क्या काम है, मैंने कहा हाँ उसका क्या काम है ये समझो। अब मैं कॉन्ट्रैक्टी को नहीं आपको समझा रहा हूँ कि आर्किटेक्ट की या इंजीनियर की या प्रोफेशनल की यहाँ पर क्या जरूरत है। मैं जब काम करूँगा तो आप लेमैन हैं और लेमैन एज ए लेमैन आपको समझ नहीं आएगा मैंने कितना काम किया, तो आप अपना प्रोफेशनल मेरे पास भेजिएगा, वो प्रोफेशनल मेरी साइट के ऊपर आएगा और चेक करेगा कि मैंने कितना काम कर दिया है। अच्छा जी, मैं क्या बना रहा हूँ, मैं आपकी बिल्डिंग बना रहा हूँ। तो प्रोफेशनल या आर्किटेक्ट क्या करेगा, तो आर्किटेक्ट या इंजीनियर आएगा और वो ये बता देगा आपको कि भाई साहब आपकी बिल्डिंग 20% बन गई, आपकी बिल्डिंग 30% बन गई, आपकी बिल्डिंग 40% बन गई या आपकी बिल्डिंग 60% बन गई, ये वो आपको बता देगा। मान लीजिए वो आपसे कहता है कि जी बिल्डिंग 60% तैयार हो गई और मैंने आपसे 15 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट ले रखा है, तो इसका मतलब मैंने उस पे 15 लाख का 60%, इसका मतलब मैंने उसमें 9 करोड़ का काम कर दिया है। ठीक है, अब मैं आपको ना एक दूसरे पेज पे डायग्राम की मदद से समझाने की कोशिश करता हूँ, या चलो इसी पेज के ऊपर समझाता हूँ कि देखिए कंस्ट्रक्शन का काम जगह जगह कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। कॉन्ट्रैक्टर कहता है कि देखो मेरी बिल्डिंग 70% तैयार हो गई है, कॉन्ट्रैक्टर के हिसाब से बिल्डिंग 70% प्रिपेयर हो चुकी है, लेकिन आपको समझ नहीं आएगा क्योंकि आप लेमैन हो। तो आप कॉन्ट्रैक्टी को क्या करना है, कॉन्ट्रैक्टी को एक प्रोफेशनल को हायर करना है और कहना है कि जरा जरा मेरी एक साइट चल रही है, वहाँ पर जाइए, वहाँ पर विजिट कीजिए और मुझे बताइए कि मेरी बिल्डिंग कितनी तैयार हो चुकी है। प्रोफेशनल ने कहा कि देखो मैं आपकी साइट पर गया था, मैंने वहाँ पर चेक किया था, वहाँ पर 70% नहीं 60% बिल्डिंग मेरे हिसाब से तैयार हो गई है। 60% बिल्डिंग हैज बीन प्रिपेयर्ड, ये इंजीनियर कह रहा है। कॉन्ट्रैक्टर कह रहा है कि जी मैंने 70% बिल्डिंग तैयार कर दी है, जबकि प्रोफेशनल आके कह रहा है जी आपने 60% बिल्डिंग तैयार कर दी है। मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं एज अ कॉन्ट्रैक्टर कह रहा हूँ चलिए कोई बात नहीं, मैंने आपकी बात मान ली। जितना आपके इंजीनियर ने कह दिया उसे हम बोलते हैं वर्क सर्टिफाइड। अब आप मुझे बताइए what is work certified? Work certified का मतलब है कॉन्ट्रैक्टर ने जो काम कर दिया, कॉन्ट्रैक्टी के इंजीनियर ने उसको सर्टिफाई कर दिया, then that is called work certified. Sir ये कॉन्ट्रैक्ट 15 करोड़ का था और इंजीनियर साहब भी कह रहे हैं कि 60% काम पूरा हो चुका है, इसका मतलब 15 करोड़ का 60%, इसका मतलब 9 करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट मैं पूरा कर चुका हूँ, ये इसका मतलब हुआ। ठीक है। नाउ वर्क सर्टिफाइड क्या होता है, सबसे पहले ये बात समझ में आनी चाहिए। जो काम कॉन्ट्रैक्टर ने कर दिया और जिसके लिए कॉन्ट्रैक्टी के इंजीनियर ने सर्टिफिकेट दे दिया, that is called work certified. Now what is value of the work certified? Value of work certified होता है contract price multiplied by degree of completion. जितने का कॉन्ट्रैक्ट प्राइस था उसे मल्टीप्लाइड कर दो, आपका कितना परसेंटेज काम कंप्लीट हो गया है, तो इसे हम बोलते हैं वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड। ठीक है, अब आइए, कॉन्ट्रैक्टर कह रहा है कि जी मैंने तो 70% काम कर दिया है, लेकिन मैं आपसे झगड़ा नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि आपका जो इंजीनियर आया था वो तो 10 मार्च को आकर चेक करके गया था, लेकिन हम लोग जो वैल्यू निकाल रहे हैं वो वैल्यू निकाल रहे हैं थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च की। तो पहला कारण तो ये भी है कि इंजीनियर को बहुत सारे काम करने हैं, बहुत सारे लोगों ने बोल रखा होता है कि भाई साहब मेरी साइट पे जाकर के जरा सर्टिफिकेट दे आओ। कॉन्ट्रैक्टर इतना झगड़ा नहीं करता कॉन्ट्रैक्टी के साथ कि नहीं पूरा 31 मार्च तक का करो। वो कह रहे कोई बात नहीं, पिछली बार 10 मार्च को आया था तो 10 मार्च तक का सर्टिफिकेट हमने ले लिया है, अब वो कह गया है मैं 30 अप्रैल को आऊंगा या 15 मई को आऊंगा, तो जब आएगा तब का सर्टिफिकेट और दे जाएगा। जैसे जैसे सर्टिफिकेट मिलता रहेगा वैसे वैसे हम अपने कॉन्ट्रैक्ट में पेमेंट भी मांगते रहेंगे। मुझे कोई झगड़े की बात नहीं है कि 31 मार्च को ही क्यों नहीं आया, ठीक है। इसका मतलब ये कि मेरा ईयर एंड तो हुआ थर्टी फर्स्ट मार्च को। मैं पेन चेंज करता हूं, हो सकता है बच्चों को दिखाई ना दे रहा हो ना, पेंसिल से लिख दिया था 31 मार्च को। और मैंने आपसे कहा कि आपका इंजीनियर विजिट करके गया था 10 मार्च को, तो 10 मार्च तक उसे जितना काम दिखा उतने का सर्टिफिकेट तो उसने दे दिया, लेकिन उसके बाद जो वो विजिट करके गया था उसके बाद जो मैंने काम किया है वो अभी इंजीनियर ने देखा नहीं है, उसे हम बोलते हैं वर्क अनसर्टिफाइड। यानी जो काम मैंने इंजीनियर साहब के जाने के बाद किया था that is called work uncertified. और वर्क अनसर्टिफाइड कह रहा है, कॉन्ट्रैक्टर कह रहा है कि मैं अकाउंटिंग कर रहा हूं ना, तो मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं है, वर्क अनसर्टिफाइड मेरा है, ये 10% वर्क अनसर्टिफाइड है और इसकी वैल्यू जब मैं निकालूंगा तो वो मैं कॉस्ट प्राइस पर निकालूंगा। जितने काम का सर्टिफिकेट मिल गया है उसकी वैल्यूएशन सेल प्राइस पर होती है और जितने का सर्टिफिकेट नहीं मिला है उसकी वैल्यूएशन कॉस्ट प्राइस पर होती है। बोलिए, इतनी बात हमें समझ में आ गई तो आइए हम पहले इसको नोट कर लेते हैं। सबसे पहले तो हमने क्या पढ़ा? वर्क सर्टिफाइड। बताइए क्या था वर्क सर्टिफाइड? वर्क सर्टिफाइड की सिंपल सी परिभाषा थी work done by the contractor and for which certificate has been issued by the engineer या architect of the contractee. ठीक है, तो ये आर्किटेक्ट के स्पेलिंग ठीक कर लेना। Work done by the contractor for which certificate has been issued by the professional या इंजीनियर या architect of the contractee is called work certified. Work certified is valued at contract price. सरल भाषा में कहूँगा सेलिंग प्राइस, तो इसकी वैल्यू आएगी जितना भी आपका कॉन्ट्रैक्ट प्राइस था उसे मल्टीप्लाई कर दो जितना उसने डिग्री ऑफ कंप्लीशन का सर्टिफिकेट आपको दे दिया है या परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन का सर्टिफिकेट आपको दे दिया, उससे आप मल्टीप्लाई कर दो। दूसरा, वर्क अनसर्टिफाइड, वर्क अनसर्टिफाइड। अब मैंने आपसे कहा था कि इंजीनियर की विजिट के बाद जो काम हुआ है उसे बोलते हैं वर्क अनसर्टिफाइड, या फिर जो मैं कह रहा हूँ कि मैंने कर दिया है, आपके प्रोफेशनल कहता है कि नहीं किया, उसे हमने बोल दिया वर्क अनसर्टिफाइड। तो दोनों ही बातें इसमें कवर हो गई। तो इसे हम बोलते हैं work done but not certified by the engineer या आर्किटेक्ट ऑफ the contractee और या फिर work done after the visit of engineer of contractee. It is valued at cost price. Work uncertified की जो वैल्यू होती है वो कॉस्ट प्राइस पर होती है, जबकि वर्क सर्टिफाइड की जो वैल्यू होती है वो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस पर होती है। इसीलिए हमने कहा था value of work certified and cost of work uncertified.
ठीक है सर, ये दोनों बातें, बल्कि पाँच बातें समझ में आ गई। वर्क इन प्रोग्रेस मतलब काम चल रहा है, वर्क सर्टिफाइड इंजीनियर ने सर्टिफिकेट दे दिया, वैल्यू मतलब कॉन्ट्रैक्ट प्राइस के अकॉर्डिंगली उसकी अमाउंट कैलकुलेट कर ली, वर्क अनसर्टिफाइड जिसका हमें इंजीनियर से सर्टिफिकेट नहीं मिला, वर्क अनसर्टिफाइड की वैल्यू कॉस्ट पर होगी। ये पाँच बातें हमने आपको बता दी। चलिए अपनी इसी बात को हम एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। कॉन्ट्रैक्टर कह रहा है कि हमने एक कॉन्ट्रैक्ट लिया था 80 लाख रुपीस का। इमेजिनरी फिगर से आपको बात समझाने की कोशिश कर रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट प्राइस था 80 लाख का। उसके बाद में हमने कॉस्ट इंकर्ड, हमने उस पर कॉस्ट इंकर कर दी है 20 लाख, और हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्टर कह रहा है कि जी मैंने काम कर दिया है, work done till today. Contractor कह रहा है कि जी मैंने 40% काम कर दिया है, जबकि work certified by the engineer है 35%। क्या आप मुझे यह बता सकते हैं कि वर्क अनसर्टिफाइड कितना है? कॉन्ट्रैक्टर कह रहा है मैंने 40% काम कर दिया और इंजीनियर ने 35% की अप्रूवल कर दी है, तो इसका मतलब 5% is work uncertified. ठीक है, अब मैंने ढूंढना है what is the value of work certified और दूसरा what is the cost of work uncertified. देखते हैं कि बच्चे क्या जवाब देते हैं, जल्दी से बताइए। इसकी वैल्यू होगी contract price multiplied by percentage of work certified, तो 80 लाख इंटू में 35%, तो 80 लैक्स इंटू 35%, ये इसकी वैल्यू आ गई 28 लाख रुपए। अच्छा जी, अब बताओ वर्क अनसर्टिफाइड कितना है? तो पहले मैं बता दूँ कॉन्ट्रैक्टर ने 40% काम किया है, सर्टिफिकेट 35% का मिला है, तो 5% अनसर्टिफाइड काम है। तो अब आप देखिए कॉस्ट इसको डिवाइड करो 40% से और मल्टीप्लाई करो 5% से। इस फॉर्मूले को समझने की कोशिश करना। कॉन्ट्रैक्टर कह रहा है मैंने 20 लाख रुपए खर्च किए हैं, 20 लाख रुपए खर्च किए हैं और मैंने 40% काम कर लिया है, तो इसका मतलब 1% काम करने में क्या लागत आई होगी? 20 लाख बटा 40%। बोलो, ये खर्चा किया और इतना परसेंट काम हो गया, तो 20 लाख में 40% काम हो गया, तो मैंने कहा बताओ 1% काम करने में क्या खर्च आया? सर 20 लाख डिवाइडेड बाय 40%, ये 1% की वैल्यू आ गई। यानी जितनी कॉस्ट इंकर करो उसको डिवाइड कर दो कितना परसेंट काम कॉन्ट्रैक्टर कह रहा है मैंने कर दिया, तो उससे 1% कॉस्ट की वैल्यू आ जाएगी। अगर 1% काम करने में ये अमाउंट लगता है तो 5% काम जो मैंने कर दिया है उसमें क्या खर्चा आया था। सिंपल सा यूनिटरी मैथमेटिक्स है। तो 20 लाख रुपए खर्च के मैंने 40% काम किया, तो 1% काम करने में मेरा खर्चा आया 50,000 रुपए, तो 5% काम करने में मेरा खर्चा आया 2.5 लाख रुपए, तो इसकी वैल्यू आ गई 2,50,000 रुपए। ठीक है, समझ में आ गया? <coughs> मैं कहूँगा तो भी अच्छी बात है, नहीं समझ में आया तो पूरे चैप्टर में ये सारी बातें रिपीट होनी है, वरना चैप्टर आज ही का आज खत्म हो जाता। ठीक है सर, अब अगर हम आगे चलें तो अभी मैंने आपको एक बात पहले और बतानी है कि मैं क्यों प्रॉफिट को नोशनल प्रॉफिट कह रहा हूं। कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में यहां पर मैंने खर्चे दिखा दिए, जितना मैंने काम किया था वो मैंने यहां दिखा दिया, तो फिर इस प्रॉफिट को मैं नोशनल प्रॉफिट क्यों कह रहा हूं, ये मुझे आपको बताना है। बेटे हमारी जो अकाउंटिंग है ना वो बहुत ही सुंदर प्रिंसिपल के ऊपर चलती है जिसका नाम है कंजर्वेटिव प्रिंसिपल। लोग इसे प्रूडेंस कंसेप्ट के नाम से भी जानते हैं। इसका मतलब यह होता है कि आपको ना संभल के चलना चाहिए। अगर आप क्रिकेट देखते हैं तो मैं इसका एक अच्छा उदाहरण देके आपको समझा सकता हूं। हां सर, हम क्रिकेट का मैच देखते हैं और आप हमें समझाइए, हमारे देश में तो क्रिकेट रिलीजन की तरह है। खैर छोड़ो, उन बातों में क्या टाइम वेस्ट करना। सामने वाली टीम ने 50 ओवर में 250 रन लगाए, अब हमारी भारतीय टीम खेल रही है और भारतीय टीम ने क्या किया, 20 ओवर में ही 150 रन लगा दिए। सर इतने ज्यादा रन लगा दिए, 20 ओवर में 150 रन तो बड़े कमाल की बात हो गई। तो इसका मतलब यह है कि मुझे यहां पर लग रहा है कि भारतीय टीम की पोजीशन मजबूत है, तो लेकिन 20 ओवर के मैच पर मैं पूरा रिजल्ट नहीं निकाल सकता, ये मेरी अकाउंटिंग कहती है। अकाउंटिंग कहती है कि आपको संभल के चलना चाहिए। हो सकता है 20 ओवर तक भारतीय की स्थिति मजबूत है टीम की, हो सकता है 20 ओवर के बाद पलड़ा बदल जाए, दोनों बैट्समैन आउट हो जाएं, नए बैट्समैन को फिर अपने पांव जमाने में कितनी गेंदें वेस्ट करनी पड़ेंगी, रन रेट गिर सकता है, विकेट की पोजीशन बदल सकती है। 20 ओवर के बाद आपको दिखाई दे रहा है कि इंडिया मैच आसानी से जीत जाएगा। 30 ओवर के बाद हो सकता है कि आपका ओपिनियन बदल जाए, आप कहो ये मैच तो लगता है फंस भी सकता है। 40 ओवर के बाद आप कहो हो सकता है ये तो इंडिया जीतेगी नहीं। इसका मतलब किसी भी इनकम्प्लीट काम को देख करके उसके फाइनल रिजल्ट को एकदम एक्यूरेटली कैलकुलेट नहीं किया जा सकता, उसमें परिवर्तन हो सकते हैं। अगर आपने एक बार प्रॉफिट कंप्यूट कर लिया और प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो बाद में आपको परेशानी हो सकती है। हमारी अकाउंटिंग कहती है कि इनकम्प्लीट पोजीशन कभी भी अपनी बात बदल सकती है, इसीलिए जो भी प्रॉफिट है उसको आप केवल नोशनल प्रॉफिट कहो, क्योंकि रियल प्रॉफिट तो तभी निकलेगा जब हमारा कॉन्ट्रैक्ट पूरा हो जाएगा। इसका मतलब इनकम्प्लीट कॉन्ट्रैक्ट में जो पोजीशन भी आपको नजर आ रही है प्रॉफिट की, that is not a real profit, that is called notional profit. हां, प्रॉफिट हुआ है लेकिन हम इसे पक्के तौर पर नहीं कहेंगे, it is called notional profit. और नोशनल प्रॉफिट में से केवल एक हिस्सा प्रॉफिट में जाएगा, बाकी का जो हिस्सा होगा वो आपका रिजर्व में चला जाएगा। सर कितना हिस्सा प्रॉफिट में जाएगा और कितना हिस्सा रिजर्व में जाएगा, इसके भी रूल्स हैं, लेकिन अब आज की क्लास में मेरे पास इतना समय नहीं है, आज मैं यहीं पर रुक जाता हूं और नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इसके रूल्स बताऊंगा कि नोशनल प्रॉफिट में से कितना प्रॉफिट पी एंड एल में जाएगा और कितना प्रॉफिट प्रोविजन या रिजर्व में जाएगा, और फिर आपको इसका क्वेश्चन भी करके दिखाऊंगा। ठीक है, तो जितनी बातें सिखाई हैं मोस्टली थ्योरेटिकल बातें आज हमारी हुई हैं, इतना ही आप रिवाइज करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम आपको रूल्स भी बताएंगे, क्वेश्चन भी कराएंगे। ठीक है, चलिए, okay, tata, bye bye, see you.